हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने अभी अभी sonyliv पर the jengaburu curse नाम का शो देखकर कंप्लीट किया। टोटल यहाँ पर सात एपिसोड हैं एंड टू बी ऑनेस्ट मुझे इस शो के बारे में कुछ भी पता नहीं था, कुछ भी मुझे जानकारी नहीं थी एंड मुझे बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं आ रहा था कि मैं इस शो को देखूँ। लेकिन चूंकि ये वेब सीरीज है, हाल ही में रिलीज़ हुई है, ऊपर से इंडियन है, तो देखना एक तरीके से मेरा जॉब था। मैंने बहुत हिम्मत बांध कर इस शो को देखना शुरू किया, क्योंकि कोई मूवी हो तो भाई चलो ठीक है, दो घंटे दिए एंड वो ख़त्म हो गई, अच्छी हो या बुरी हो। लेकिन एक वेब सीरीज है जिसके प्रत्येक एपिसोड की लेंथ लगभग 45 मिनट है, सात एपिसोड हैं, तो लेंथ काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, करीब पाँच घंटे का ये शो है। तो मैंने बहुत हिम्मत जुटाई तब जाके कल मैंने इस शो को देखना शुरू किया था। फर्स्ट एपिसोड देखा था एंड फर्स्ट एपिसोड देखने के बाद भाई मुझे इतनी ज़ोर से नींद आ गई कि मैं दो घंटे के लिए सो गया। कल फिर मैंने इसको छोड़ा, आज मैंने सेकंड एपिसोड देखना शुरू किया, मुझे दोबारा से नींद आ गई। थर्ड एपिसोड देखना शुरू किया, मुझे दोबारा से नींद आ गई। सबसे बड़ी प्रॉब्लम प्रॉब्लम भाई इस शो की ये है कि बहुत ज़्यादा ठंडा है, स्लो पेसिंग है एंड कोई इंटेंसिटी एक्साइटमेंट नहीं है इस पूरे शो में ही। पूरे शो में एक मिस्ट्री बिल्ड करने की कोशिश करी गई है पूरे शो में। पूरे शो में ही अंत के बारह अठारह पंद्रह मिनट में कहीं जाके पता चलता है कि वो सब क्या था, किस लिए था, क्यों था। एंड भाई तो मतलब एक तरीके से मेरे दिमाग का दही हो रहा था इसको देखते हुए। हालांकि इतना ज़्यादा घटिया नहीं है, लेकिन यार उतना अच्छा भी नहीं है पूरी तरह से। जैसा कि मैंने कहा, पूरी तरह से पहले एपिसोड से लेकर एंड तक ये स्लो पेसिंग है, लेंदी सा फील होता है, बोरिंग सा मुझे लगा एंड पकाऊ सा लगा। एंड कुछ भी यहाँ पर ऐसा नहीं है जिसमें कोई इंटेंसिटी हो, कोई एक्साइटमेंट हो, कोई थ्रिल हो, कोई टेंशन हो, कुछ ऐसा हो जो हमको पूरी तरह से बांध कर रखे, अपनी दुनिया में हुक एंड बुक करके रखे, कनेक्ट करके रखे, इंगेज करके रखे, या कुछ ऐसा हो जो आपको मजबूर करे अगला एपिसोड भी देखने के लिए। जैसा कि मैंने कहा, स्लो पेसिंग है, राइटिंग ठंडी है, स्क्रीन प्ले कमज़ोर है एंड कुछ भी ऐसा नहीं था जो मजबूर कर पाए कि मैं इसके अगले एपिसोड को भी देखूं। चूँकि मेरी एक एक तरीके से ड्यूटी ऐसी हो गई थी, मेरा एक जॉब था कि मुझे इस शो को देखना है, कंप्लीट करना है, तो तो मैंने इसको देखा एंड सिर्फ इसलिए ही देखा। एंड मैंने ये नहीं सोचा था कि मैं इसको review करूँगा, क्योंकि मुझे पता है ये शो लेट हो चुका है, मुझे देखने में करीब छः दिन हो गए थे, तो व्यूज मुझे वैसे भी नहीं मिल रहे थे, मुझे बस देखना था तो मैंने देख डाला। एंड यार मतलब कुछ भी नहीं था यहाँ पे, टू बी ऑनेस्ट यार कुछ भी खास नहीं था। राइटिंग बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, स्क्रीन प्ले अच्छा नहीं है, लेकिन हाँ जो कॉन्सेप्ट था, जो चीज़ें यहाँ पर हो रही थी वो कुछ इंटरेस्टिंग थी। शो शुरू इस कुछ यूँ होता है कि एक लंदन में एक फाइनेंशियल फाइनेंशियल असिस्टेंट है, सॉरी एनालिस्ट है, फाइनेंशियल एनालिस्ट है, जिसके फादर लापता हो जाते हैं इंडिया में, उड़ीसा में, उसके भुवनेश्वर में। तो वो वहाँ से यहाँ आती है, अपने पिता को ढूंढती है एंड फिर जाके पता चलता है कि वो कुछ कुछ पता लगा रहे थे, कोई माइंस के बारे में चीज़ें कुछ रिवील हुई कि एक माइन है वहाँ पर, वो कुछ पता लगा रहे थे उसके फादर, फिर वो गायब हो गए। फिर नक्सल्स का कुछ एक एक एंगल आ गया, उसके बाद कुछ और चीज़ें हुई, फिर जाके पता चला कि माइंस से कुछ रिलेटेड है। एंड माइंस को लेकर यार इतना ज़्यादा यहाँ पर उन्होंने सस्पेंस बनाने की कोशिश करी है मतलब एक पत्थर के लिए चार छः लोगों की मौत हो जाती है यहाँ पर, सिर्फ एक पत्थर के टुकड़े की वजह से चार छः लोगों की मौत हो जाती है। एंड इस माइन में, इस खदान में इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी है कि अगर कोई पता लगाने की कोशिश करेगा, इसके बारे में कुछ भी जानने की कोशिश करेगा, वहाँ घुसने की कोशिश करेगा तो अपनी जान से हाथ धो बैठेगा। ये हालत है। एंड इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी है कि शायद यहाँ पर कोई पीएम बैठे होंगे तभी इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी यहाँ पर लगी हुई है। मतलब चप्पे चप्पे पे गार्ड खड़े हुए, उनके हाथ में गन्स हैं एंड ये ये सब चल रहा है। एंड फिजूल में ही कोई कोई एक्साइटमेंट तो हो, कोई थ्रिल हो, कोई टेंशन हो, कुछ ऐसा हो कहानी के नाम पर कि चीज़ें आपको थ्रिल करें, आपको मजबूर करें कि भाई कुछ अच्छा हम देख रहे हैं। कुछ भी ऐसा नहीं था इन छः एपिसोड में, सॉरी सात एपिसोड में। जैसा कि मैंने कहा अंत के बारह अठारह मिनट में जाके पता चला कि वो सब क्यों था, किस लिए था। एंड एंड उससे पहले तक कुछ भी नहीं था। एंड मेरा तो मन कर रहा था कि मैं बीच में ही छोड़ दूँ इसको, क्यों ही देख रहा हूँ मैं इसको, कोई मतलब है नहीं, कोई फ़ायदा मुझे होगा नहीं। तो ये था। एंड यार मतलब टू बी ऑनेस्ट मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगा। सबसे बड़ी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि ये शो आपको पूरी तरह से हुक एंड बुक नहीं कर पाएगा, आपको मौके देगा जब आप इस शो को छोड़ दें एंड कहीं और चले जाएं, कुछ और देखने लग जाएं। तो ये है भाई, टू बी ऑनेस्ट मुझे कुछ भी यहाँ पे खास नहीं लगा। एंड फर्स्ट सीज़न के बाद अंत में कुछ चीज़ें छोड़ी गई हैं जो सीज़न टू भी आना बाकी है। एंड काफ़ी कुछ तो क्लियर ही नहीं हो पाता कि वो सब क्यों हो रहा है, कौन उनके ऊपर है, कौन किसका इतना ज़्यादा सपोर्ट है, एंड नसर का जो कैरेक्टर था वो क्यों है, कहाँ से उसको इतनी पावर आ रही, कहाँ क्या है वो सब, क्यों है, किस लिए, एंड इतनी ज़्यादा पावर्स हैं, कौन इन, कौन इनके ऊपर बैठा हुआ है, कौन इनको यार इतनी शय दे रहा है कि ये लोग किसी को भी ठोक देते हैं, कोई भी मर जाता है, यहाँ पर कुछ भी चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें मुझे कुछ जमी नहीं, कुछ हजम नहीं हुई। काफ़ी कुछ यहाँ पर ऐसा कि डिटेलिंग की कमी फील होती है कि चीज़ें बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं करी गई। तो ये हाल है, जबकि ये शो टाइट हो सकता था, बहुत ज़्यादा स्लो पेसिंग है, राइटिंग ठंडी है, कमज़ोर है, लेंदी सा फील होता, बोरिंग लग रहा था मुझे। इवन यार मैं क्या ही बताऊँ, मैंने कैसे देखा इसको, बिंज वॉच करने लायक तो ये शो है ही नहीं। एक एपिसोड देखो आप, आपका मन हट जाएगा कि अब इसको देखें। तो ये हाल था, मुझे कई बार नींद आई मुझे भाई देखते हुए इस शो को। एंड मैं ये सोच रहा था, मेरे अंदर से आवाज़ आ रही थी कि ये ड्रामा जल्द से जल्द खत्म हो एंड मैं फ्री हूँ, भूल जाऊँ इसको, मैंने कुछ ऐसा शो देखा। एंड जेंगाबुरु का मतलब यहाँ पर द रेड माउंटेन बताया गया है, लाल पहाड़ बताया गया है, इसका इसका मीनिंग ये है भाई। मतलब क्या ही शो था, मुझे ज़रा भी अच्छा नहीं लगा, कुछ भी खास नहीं था, कुछ भी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि जो माइनिंग चल रही है वो क्यों है, किस लिए, क्या वहाँ पर हो रहा है, अंदर ऐसा क्या निकाल रहे हैं वो लोग, क्या खोज रहे हैं, क्या ढूंढ रहे हैं उसके अंदर, ये सब चल रहा है। दुनिया भर में जाने कहाँ कहाँ कौन कौन से लोगों से डील कर रखी है। एंड अंत में वो पता चला कि वो जो चीज़ थी, मैं उसका नाम नहीं लूँगा नहीं तो स्पॉइलर आउट हो जाएगा, वो स्पेस में भेज रहे हैं। तो भाई स्पेस में जाके वो क्या करोगे, क्या होगा स्पेस में जाकर, उसका सैटेलाइट पर कब्जा करोगे या कुछ और करोगे, वो वही कुछ समझ नहीं आया।
तो ये है भाई, मतलब ठंडा शो था पूरी तरह से, मैं कहूँगा कि एवरेज था, या फिर I guess मुझे कहना चाहिए कि बिलो एवरेज शो था। तो ये बाकी यार Faria Abdullah एज प्रिया दास, जो वो लड़की है जो फाइनेंशियल एनालिस्ट है जो लंदन से आती है इंडिया, उसका काम मुझे अच्छा लगा। कि नसर का भी काम अच्छा है, लेकिन नसर का जो कैरेक्टर है वही पता नहीं चला। एंड सबसे बड़ी प्रॉब्लम प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि किरदारों में कोई डेप्थ नहीं है। प्रिया के कैरेक्टर को छोड़कर किसी भी कैरेक्टर के लिए आपको कोई कोई ज़रा भी परवाह नहीं होगी। इवन प्रिया के लिए भी आपको उतनी ज़्यादा परवाह नहीं होगी कि आप उसके बारे में फील करो, कि अब उसको लेकर ऐसा करो कि ये यार इसके उसको कोई खतरा आ रहा है तो उसके लिए आपको टेंशन हो। तो ये है भाई प्रिया Faria Abdullah ने अपनी एक्टिंग अच्छी दी है, नसर का भी कम अच्छा है, Makrand Deshpande यहाँ पर दिखाई पड़े, लेकिन उनका भी रोल कोई उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था। तो ये है बाकी Sudev Nair है, ध्रुव कनन, तो उनका भी काम लगभग अच्छा ही था यार। तो यह किरदारों में कोई बात होनी चाहिए थी, राइटिंग में कोई बात होनी चाहिए। Just two stars out of five इस शो के लिए। फैमिली के साथ देखना चाहें तो देख सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं कि फैमिली के साथ ना देख पाए। आपने देखा है लेकिन उतना आप लोगों का इस शो पर क्या टेक है। एंड सीजन टू भी आ रहा है तो आप कितने एक्साइटेड हैं उसके लिए, आपने शो देखा है नहीं देखा, कैसा लगा वो जरूर बताना। एंड ये है this is NiteshAnand signing up, thank you. And मैं बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हुआ इस शो को देखा था, जस्ट टू आउट ऑफ फाइव इस शो के लिए। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं टू स्टार्स भी क्यों दे रहा हूँ, किस लिए दे रहा हूँ, जबकि ये डिजर्व भी नहीं करता। तो ये है भाई, मैं कहूँगा कि स्किप ही करो यार, इससे अच्छा तो ये है। सो ये है एंड हैप्पी इंडिपेंडेंस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू.